Hello doctor, welcome to my YouTube channel apnimicroclass. मैं Arpita Chandra. Today I am going to discuss about the life cycle of Toxoplasma gondii. I already covered three uh, parasites life cycles. Uh, there is a Giardia lamblia, Entamoeba histolytica and the Leishmania donovani. तो आप प्रीवियस वीडियोस में जाकर इन थ्री पैरासाइट्स की लाइफ साइकिल्स कवर कर सकते हैं। आज हम कवर करने वाले हैं toxoplasma gondii को। ठीक है, तो toxoplasma gondii की लाइफ साइकिल पढ़ने से पहले हम उसका host और infective form देखेंगे क्या होता है। तो host में इसके दो host हैं, definitive host and intermediate host. तो डेफिनेटिव host वो होते हैं जिनमें parasite अपनी सेक्सुअल साइकिल को कंप्लीट करते हैं। तो इंटरमीडिएट host इसमें क्या है, मैन एंड अदर मैमल्स। तो इंटरमीडिएट host वो होते हैं जिनमें ए सेक्सुअल साइकिल parasite की रन करती है। Fine, then other thing is infective form. तो infective form यहाँ पे क्या है, स्पोरुलेटेड ऊसिस्ट। तो ये जो कुछ टर्म्स हैं वो आपको लर्न करने होंगे क्योंकि हर पैरासाइट्स में उसके कुछ अपने टर्म्स हैं, infective form सबकी अलग अलग होती हैं, तो उन टर्म्स को आपको लर्न करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसके infective form क्या है, स्पोरुलेटेड ओसिस्ट, जो कि कहाँ पे फाउंड होता है, कैट्स की फिशेस में। तो इस तरह से स्पोरुलेटेड फिश जो कैट की फिशेस से रिलीज होता है, जिससे मैन इन्फेक्ट होते हैं या अदर मैमल्स इन्फेक्ट होते हैं और लाइफ साइकिल्स स्टार्ट होती है। फाइन, तो चलिए देखते हैं कि लाइफ साइकिल किस तरह से है। तो लाइफ साइकिल को मैंने कुछ इस तरह से ड्रॉ किया हुआ है कि सबसे पहले जो स्पोरुलेटेड ऊसिस्ट है वो क्या करता है, मैन को इन्फेक्ट करता है। मैन को इन्फेक्ट कर रहा है कौन, sporulated oocyst via contaminated food and water. तो कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर किससे कंटामिनेट हो गया है, स्पोरुलेटेड ऊसिस्ट किसमें प्रेजेंट है, कैट्स की फिशेस में। फाइन, कैट की फिशेस से कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर को इनटेक करने पे मैन इन्फेक्ट होते हैं। फिर उसके बाद जो ये ऊसिस्ट है उसका एक्सिस्टेशन होता है in human intestine. Human intestine में ये ब्रेडीजॉइट्स में कन्वर्ट होते हैं, then it converts into the tachyzoites. तो ये टर्म्स जो हैं इन्हें आपको लर्न करना होगा because these are the different for different parasites. तो इंटेस्टाइन में एंटर करने के बाद ब्रेडीजॉइट्स में कन्वर्ट होंगे, then टैकीजॉइट्स में कन्वर्ट होंगे और टैकीजॉइट्स एंटर करेंगे मेसेंट्रिक लिम्फ नोड्स में। ठीक है, और मेसेंट्रिक लिम्फ नोड्स में एंटर करने के बाद ये ब्लड सर्कुलेशन में आ जाए। तो पूरी बॉडी में सर्कुलेट होने के बाद इनके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस होंगे, तो एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल ऑर्गन्स भी इफेक्ट होंगे। उनमें आपका ब्रेन आता है, muscle, eye and foetus. If mother is pregnant then foetus can also infect by this parasite. Fine, तो ब्रेन इन्फेक्ट होता है तो क्या कॉज होगा, CNS infection कॉज हो सकते हैं, सीएनएस मैनिफेस्टेशन देखने को मिलेगी, toxoplasma इंसेफेलाइटिस कॉज करते हैं, मसल्स में भी सिस्ट फॉर्मेशन करते हैं, एंड I में ऑकुलर infection होता है, विजन ब्लड कर सकते हैं toxoplasma gondii. फीटस में भी क्लिनिकल सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, कंजेनाइटल toxoplasmosis कहते हैं इसको। Then क्या है फिर ब्रेडीजॉइट्स में ये फिर से कन्वर्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले क्या हुआ, स्पोरुलेटेड सिस्ट जो मैन में एंटर किए हैं वो इंटेस्टाइन में गए, वहाँ से ब्रेडिजॉइड्स में कन्वर्ट हुए, then tachyzoites, then mesenteric lymph node, mesenteric lymph nodes के थ्रू ये ब्लड में सर्कुलेट हो गए और ये क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस हमें देखने को मिले। देन ब्रेडिजॉइड्स में फिर से कन्वर्ट होंगे और ब्रेडिजॉइड्स जो कि मसल्स में है, टिश्यू सिस्ट, टिश्यू सिस्ट का फॉर्मेशन हो गया है। Toxoplasma gondii जो पैरासाइट्स है वो मसल के अंदर में एंटर कर गई है। ब्रेडिजॉइड्स इंजेक्शन हो जाएगा कैट में विया रोडेंट मीट। तो रोडेंट का मीट जो टिश्यू सिस्ट से इन्फेक्टेड है वो कैट इस इन्फेक्टेड मीट को इनटेक करेगी जिसमें ब्रेडिजॉइड्स प्रेजेंट होंगे, तो कैट भी इन्फेक्टेड हो जाएगी। और कैट के इंटेस्टाइन में ये साइजोगोनी में ट्रांसफॉर्म होंगे, देन गैमेटोगोनी बनेगा एंड फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, मेल और फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। फिर क्या होगा, अनस्पोरुलेटेड oocyst में कन्वर्ट होंगे, देन स्पोरुलेटेड oocyst में फॉर्मेशन हो जाएगा। तो स्पोरुलेटेड oocyst कैट के फिशेज में रिलीज होंगे और इस तरह से स्पोरुलेटेड oocyst को मैन या अदर मैमल्स इनटेक करेंगे और साइकिल फिर से रिस्टार्ट हो जाएगी। तो एक स्पोरुलेटेड oocyst से infection होने के बाद मैन में ब्रेडिजॉइड्स फॉर्मेशन तक जो साइकिल है वो मैन्स एंड अदर मैमल्स में होगी और जो डेफिनेटिव host है यहाँ पे कैट, उसमें फर्टिलाइजेशन होगा और सेक्सुअल साइकिल कैट में रन करेगी। फाइन, तो इस तरह से Toxoplasma gondii की हमने लाइफ साइकिल कवर कर दी है और उसके कौन-कौन से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस हैं इस वीडियो लेक्चर में हमने वो भी कवर किया है। Fine, thanks for watching.